नमस्कार दोस्तों, नव भार्थी परिवार में आप सब का स्वागत है। मैं आज आपको B.A. 2nd year, पेपर नम्मर 9, युनिट 1st का आपका टॉपिक है बच्चो, मुल्यांकन। मुल्यांकन से पहले आपने आकलन और मापन के बारी में पढ़ा था बच्चो, मैंने आपको बताया था, एक वर्ड आपने इसमें सुना था आकलन और एक था आपका मापन। मैंने पिछले वीडियो में भी बच्चो आपको बताया था कि मापन जो होता है, वो अर्थ, अर्थ प्रदान करता है, अंक देता है, संख्यात्मक होता है, कौन मापन। मापन जो होता है संख्यात्मक होता है तथ्यात्मक रूप्रदान करता है मापन में परिमानात्मक निर्णे तर पहुचा जा सकता है लेकिन बच्चे का परिमानात्मक परिनाम ज्याद करना ही प्रियाक्त नहीं होता है उसका गुनात्मक निर्णे देना भी आवश्यक होता है इसलिए मापन बच्चो एक संकुजित अवधारना है मापन में अंक दिये जाते हैं अंको को अगर हमने अर्थ दे दिया क्या दे दिया बच्चो? अंको को अगर हमने अर्थ दे दिया कि बच्चा अच्छा कर रहा है आगे जाकर के अच्छा करेगा तो ये सारी चीजे कहलाती है बच्चो आकलन क्या कहलाती है आकलन जब अंक और अंकों के अर्थ को हमने मुल्ले दे दिया क्या दे दिया मुल्ले दे दिया उसी को कहते है बच्चो मुल्यांकर तो मुल्यांकन में बच्चे के संपूर व्योहार का अध्यान किया जाता है तो मुल्यांकन के अनुवरत चलने वाली ख्रक्टिया है मुल्यांकन में व्यक्ति के व्योहार में या बालग के व्योहार में वांचित परिवर्तन कितना हुआ इसको समय समय पर मुल्यांकन के माध्यम से देखा जाता है आप सब जानते हूं बच्चों मुल्यांकन के अंतरगर निस्पत्ती परिक्षा और मान दंड परिक्षा दोनों को अपनाया जाता है क्या होती है बच्चों ये एक तो होता है मान दंड परिक्षन और एक होता है आपका निस्पत्ती परिक्षन निस्पत्ती जो परिक्षन है बच्चो वो पाठे पुस्तक पर जोड़ देती है जबकि मान दंड परिक्षन बच्चो के क्रियात्मक पक्ष पर जोड़ देता है तो मान दंड परिक्षन के अंदर मुल्यांकन जो किया जाता है वो दोनों का किया जाता है बच्चों मान दंड परिक्षन का और निश्पत्ती परिक्षन का और इसके आधार पर हम बालत का मुल्यांकन करते हैं तो बालत के मुल्यांकन का जो आधार है मुल्यांकन के अंदर बालत का ज्यानात्मक, भावात्मक और त्रियात्मक तीनों पक्षों का विकास कितना हुआ है ये देखा जाता है बच्चों तो बालत का ज्यानात्मक, भावात्मक और त्रियात्मक इन तीनों पक्षों का विकास कितना हुआ है ये आप मुल्यांकन के आधार पर देख सकते हैं इसके अलावा अध्यापक ने जो सिक्षन करवाया है उन सिक्षन करवाने में कितने उद्धिशों को उसने प्राप्त किया है वो हम मुल्यांकन के माध्यम से देखते हैं तो अध्यापक द्वारा कराए गए सिक्षन में उद्धिशों की प्राप्ती कहां तक हुई ये मुल्यांकन के माध्यम से पता चलता है फिर आता है बच्चों बालकों ने कितना अधिगम किया कितना उसको व्यवहार में डाला कितना सीखा कितनी सिक्षन प्रावीदियों के माध्यम से कितनी मात्रा में सीखा समाज में उसका कितना उप्योग किया वास्तिक जीवद में उसका कितना उप्योग किया बच्चों ये सब हम मुल्यांकन के अंदर देखने हैं कि बालक ने कितना अधिगम किया अधिगम करने के बाद उसने उसके व्यवभार में कितना परिवर्तन आया और वांचित व्यवभार में परिवर्तन करते हुए कितने सैक्षिक उद्धिश्चों को प्राप्त किया जा सका कितनी विशय वस्तू को पढ़ाया जा सका उस विशय वस्तू से बालत के व्यवभार में कितना परिवर्तन हुआ ये सब हम मुल्यांकर के माध्यम से देख पाते हैं फिर आता है बच्चो अधिगम की परिस्तियों सीखने के अनवाव के लिए प्रियुक्त सबी विधियों और प्रवीधियों की उप्याद्यियता की जाज की जाती है कि बालत को जो अधिगम परिस्ततियां दी जाती है और उनकी उप्योगिता हुई या नहीं हुई ये भी हम मुल्यांकन के मात्यम से देखते हैं कि बच्चे की अधिकम परिस्ततियों और सीखने के अनुगों के लिए प्रियूक्त सभी विदियों और प्रविदियों की उपादियता की जाच जो है हम मुल्यांकन के मात्यम से करते हैं अब कुछ विद्वानों की परिभाशाएं हैं आप सब जानते हैं बच्चो कि कोठारी सिक्षा आयोग जो की 1966 में आया इसने भी मुल्यांकन की परिभाशा दी और बड़ी ही सुन्दर परिभाशा दी ओठारी सिक्षा आयोग ने कहा कि मुल्यांकन एक वह प्रक्रिया है जो संपोर सैक्षित प्रणाली का एक महत्वकूर अंग है कौन मुल्यांकन ये किसने कहा ओठारी सिक्षा आयोग ने इसके अलाबा कॉालेंग और हन्ना ने भी मुल्यांकन की परिभाशा दी है क्या दी है देखो विध्याले द्वारा छात्र के व्योभार परिवर्तन के संब्द में प्रदतों का संक्लन और उसकी व्याख्या करनेकी प्रक्रिया ही मुल्यांकन कहलाती है कि विद्याले द्वारा चात्र के व्यवार में कितना परिवर्तन हुआ उसका संकलन करना और उसकी व्याख्या करना कि किनकिन सैक्षिक उद्दिशों को प्राप्त किया जा सका है किनकिन सैक्षिक उद्दिशों को प्राप्त नहीं किया जा सका है बालक के व्यवार में कितना परिवर्तन हुआ है ये सम मुल्यांकन उसकी व्याख्या करता है ये परिभाशा दी बच्चो कौलें तता हन्ना के द्वारा की विद्यालें द्वारा छात्र के व्यभार परिवर्तन के संबंद में प्रदतों का संक्लन और उसकी व्याक्या करने की प्रतिया को ही मुल्यांकन कहा जाता है उसके बाद देखे वच्चों, बोड और पेपर्स उदैपूर ने भी मुल्यांकन की परिभाषा को प्रकाशित करवाया इसने कहा कि उद्देश्य आदारित अनुदेशन एवं छात्रों की प्रगती का निरंतर और विस्तत निर्दारन सुधार करने की प्रक्रिया देखो जिन उद्देशों को प्राप्त करना है उन अनुदेशों की सुचना उपलब्द करवाना छात्र की कितनी प्रगती हुई है उसकी निरंतर और जाच करना और विस्तत निर्दारन सुधार करने की सुविता जो है वही प्रक्रिया मुल्यांकन कहलाती है ये कहा आपके board of papers उदैपुर ने उसके बाद आती है बच्चो वैसले की परिवाशा वैसले कहता है कि मुल्यांकन एक समावेशन धारना है जो किये गई प्रियास का इस्तर देखता है उसका मुल्य देखता है और उसकी प्रभावशीरता की ओर संकेत करता है मतलब यहां पर यह है कि मुल्यांकन एक ऐसी समावेशन धारना है जिसमें छात्रों के इस्तर मुल्य और उसकी प्रभावशीरता की ओर संकेत किया जाता है वही बच्चो क्या कहलाता है मुल्यांकन कहलाता है ये परिवाशा भी वैसले सहाथी उसके बाद आता है बच्चो डाडेकर डाडेकर ने कहा कि बालग ने प्राप्त उद्धिश्यों को कहां तक प्राप्त किया जो भी उद्धिश्य बालक के निर्धारित के गए थे जिन उद्धिश्यों को ज्यान में रखते वे बालक को अध्यान करवाया गया था अधिगम करवाया गया था उन उद्धिश्यों को कहां तक प्राप्त किया इनको हम किसके मात्यम से मुल्यंकन के मात्यम से देखते हैं ये कहा आपके डाडेतर सहाब हैं उसके बाद आता है टार्देशन और एडम से कहा किसी भी वस्तू वे प्रक्रियया का मुल्य निर्दारण करना ही मुल्यांकन कहलाता है किसी भी वस्तु और व्यक्ति का अगर हमने मुल्य को निर्धारित कर दिया इस्थान को निर्धारित कर दिया तो वही क्या कहलाता है मुल्यांकन कहलाता है ये सुन्दर परिभाषा टार्गेशन और एडम्स देदी तो इन परिभाशाओं को आपने देखा पहली परिभाशा क्वालेन और हन्ना की दूसरी बोर्ड और पेपर्स की तीसरी वैस्टे की चौती डाडेकर की और पांच की है टार्गेशन और एडम्स की इसके अलावा जो परिभाशा है मैंने आपको बताई एक बताई आपको और एक परिभाशा ज्यान रखना बत्चों एंसी ए आर्टी ने भी मुल्यांकन के बारे में कहा कि मुल्यांकन एक वह प्रक्रिया है जिसमें देखा जाता है कि बालक ने बालक के लिए कौन-कौन से उद्देशों को निर्धारित किया गया है और कहां तक उन उद्देशो 1961 में हुई थी तो ये परिभाशा है मुल्यांकन की है तो मुल्यांकन एक व्यापक प्रक्रिया है जीवन प्रियंत चलने वाली प्रक्रिया है जिसमें बालक का इस्तर मुल्य और प्रभाव शिर्ता की और संकेर किया जाता है तो इन परिभाशाओं के आदार पर हम कह सकते हैं कि मुल्यांकन एक व्यापक प्रक्रिया है मुल्यांकन संकूर सिक्षा सिक्षन प्रक्रिया का एक महत्वपूर अंग है मुल्यांकन में चात्र के व्यवार में कितना परिवर्तन हुआ ये देखना है मुल्यांकन के अंदर चात्र के लिए जिन उद्धिशों को निर्धारित किया गया था उन उद्धिशों की कितनी प्राक्ति हुई ये सब हम मुल्यांकन के अंदर देखते हैं अब बच्चो आपका टॉपिक है मुल्यांकन के उद्धिश मुल्यांकन के उद्धिशों की अगर हम बात करें बच्चो तो मुल्यांकन का पहला उद्धिश है अंतिम निर्णे देना चात्र के व्यवहार को देखकर चात्र के व्यवहार के परिवर्तन को देखकर उस पर अं संतिम निर्णे देना मुल्यांकन का महत्वकुण उग्दिश इमाना जाता है उसके अरावा चात्र के व्यावार में परिवर्तन को देखा उसकी जाच की उसके इस्तर का निर्धारन किया उसके मुल्ये का निर्धारन किया उसकी प्रभाव शीर्ता को देख करके उसको निर् देखकर उसको प्रगनिर्डेशन और परामश देना ये मुल्यांकन का महत्वपुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्प उस अधिगम का कितना भाग उसने सीखा और कितना उसके व्योभार में परिवर्तन हुआ कितना वो प्रभावशाली रहा इसका ज्यान करना ही मुल्यांकन का उद्धिश्य माना जाता है कि छात्र ने जो अधिगम किया वो कितना प्रभावशाली हुआ इसका पता लगाना मुल्यांतन का उद्धिश्य माना जाता है तो मुल्यांतन का उद्धिश्य पहरा है बच्चो अंति निर्ने देना दूसरा है बच्चो प्रभाव शीर्ता का पता लगाना तीसरा उद्धिश्य है छात्र की प्रगती का मुल्यांतन करना कि छात्र के ज्यानात्मपक्ष का कितना विकास हुआ है ये सब हम मुल्यांकन के माध्यम से देखते हैं तो छात्र की प्रगती का मुल्यांकन करना मुल्यांकन का उद्धिश्य माना जाता है उसके बाद है नवीर प्रवीदियों का निर्मा मुल्यांकन के अंदर हम देखते हैं कि विद्याले द्वारा चात्र के व्यवहार परिवर्तन में जिन सिक्षन विदियों का उपयोग किया गया था क्या वो पयोगी थी और अगर वो पयोगी नहीं थी तो नवीर प्रवीदियों का निर्मान करना और उपादियता को देखना मुल्यांकन के नहत्रकूर उद्दिष्यों में शामरी किया जाता है तो नवीर प्रवीदियों का निर्मान करना भी मुल्यांकन का उद्धिश्य माना जाता है उसके बाद आता है बच्चो छात्र का परकेकन देखो बच्चो आप मुल्यांकन के आधार पर ही देख सकते हैं कि बालत में किस पोषल, कौन सा पोषल विक्सित हुआ है कौन सा स्रजनात्म कोशल उसमें विक्सित हुआ है क्या वो छात्र प्रतिभाशाली है क्या वो छात्र मंदबुद्धी है क्या वो छात्र किर्केट अच्छा केलता है क्या वो छात्र बास्केट बोल अच्छा केलता है तो इस प्रकार छात्रों का हम वर्गी करण कर पाते हैं किसके मात्यम से मुल्यांकन के मात्यम से छात्र की प्रगती के आधार पर हम देख पाते हैं कि छात्र किस कैटेगरी में जाएगा तो छात्रों का वर्गी करण करने में भी मुल्यांकन का महत्वबों उद्धिश्य माना जाता है फिर यह बच्चो अनुदेशन आप सब जाने हैं बच्चो जो उद्धिश्य सिक्षन के जो उद्धिश्य निधारित किये गए हैं उन उद्धिश्यों के आधार पर अनुदेशन सूचनाय उप्लग्द करवाने का कार्य मुल्यांकन करता है कि आपने कौन से उद्धिशे में धारित किये थे कि उद्धिशों को आप सबने प्राप्त किया है ये सब हम मुल्यांकन के माध्यम से ही बच्चों देख पते हैं उसके बाद है अधिगम कटिनाईयों का पता लगाना आप सब जानते हैं बच्चों छात्र के व्यवार में परिवर्तन कितना हुआ छात्र ने कितना अधिगम किया उसको अधिगम करने में किन किन कटिनाईयों का सामना करना पड़ा ये सब हम मुल्यांकन के माध्यों से तो मुल्यांकन के उद्धिश्या अंतिम निर्ने देना, छात्र को निर्देशन, छात्र वे सिक्षक को निर्देशन वे परामश देना, प्रभाव शिर्ता का पता लगाना, छात्र की प्रगती का मुल्यांकन करना, नवीन प्रवीदियों का निर्मान करना, और छात्र का वर करना रखात्र को अनुदेशन रेना अधिगम कठिनाईयों का पता लगाना ये शल मुल्यांकन के उद्देश्य माने जाते हैं अब बात आती है बच्चो मुल्यांकन की विशेश्ताओं में शबसे पहली नुबद्द चलने वाली प्रतिया देखो बच्चों मुल्यांकन एक जीवन प्रियंत चलने वाली प्रक्रिया है जब झात्र कक्षा में आता है हर दिन उसके लिए नया होता है हर दिन वो सीखता है और हर दिन सीखे वी चीज का उसका मुल्यांकन होता है तो मुल्यांकन ना केवल स्कूल में बलकि समाज में अपने स्कूल में विद्याले में अपने गर में आसपडोस में सभी जगे बालक के बालक का जो विकास होता है उसका क्या होता है बच्चों मुल्यांकन होता है तो हर गतिवीदी का, हर क्रियावीदी का जो बालक स्कूल में करता है, जो टीचर स्कूल या आसपास के वातावरण में करता है, इन सब का मुल्यांकन होता है हाँ हम जानते हैं कि परिक्षा एक निश्चित समय में गोती है, लेकिन परिक्षा के साथ साथ बच्चे का जब बालक कक्षा में बैठा होता है, उस समय अब्जर्वेशन बच्चे का किया जाता है, बच्चे की एक्टिविटी को देखा जाता है, तब भी बच्चे का मुल् कि जब बालक अधिगम कर रहा है बालक को समश्या दी गई है बालक को समश्या का समाधान कर रहा है उस समय की परिस्तियों का मुल्यांकन किया जाता है तो मुल्यांकन एक अनुवरत चलने वाली प्रत्रिया है मुल्यांकन कभी भी रुपती नहीं है फिर यह बच्चो प्रांग्रिण विकास करना मुल्यांकन का उद्दिश्य है जो बच्चे के लिए उद्दिश्य निकारितिये हैं उन उद्दिश्यों को पूरी तरह से प्राक्त करना मुल्यांकन का उद्दिश्य है तो मुल्यांकन के अंदर बालत का ने केवल ज्यानात्मक विकास होता है बलकि बच्चे का ज्यानात्मक, भावात्मक और त्रियात्मक तीनों पक्षों के विकास पर जोर देता है बच्चो कौन? मुल्यांकन तो मुल्यांकन के अंदर बालत के ज्यानात्मक, भावात्मक और त्रियात्मक तीनों पक्षों पर जोर दिया जाता है उसके बाद है बच्चो बाल इंवित पर प्रक्रिया देखो बच्चो मुल्यांकन का आधार ही बालत है बालकों को ध्यान में रखते वे सिक् कि रख्ते हुए ही सिक्षन आभ्यू रचना बनाये जाती है बालकों को ध्यान में रख्ते हुए ही नवीन प्रविधियों का निर्मान किया जाता है तो मुल्यांकन का जो आधार बिंदू है बच्चों वो बालक है बालक को ध्यान में रखते हुए ही मुल्यांखन की प्रक्रिया को अपनाया गया है मुल्यांखन किया जाता है बालत ने कितना अधिगम किया किन किन परिस्तियों का सामना किया कितनी अधिगम कठिनाईयां आई उसके इस्तर का निर्दारण उसके मुल्य का निर्दारण उसका प्र इंद्रित प्रक्रिया है उसके बाद आता है बच्चो सामाजिक प्रक्रिया आप सब जानते हैं बच्चो बालक जो होता है वो अपने आस पड़ोस से भी विबिन प्रकार के घुर सीखता है जैसे दया परोपकार सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना सामाजिकता का गु ये सब बालत कहां से सीखता है समाज से सीखता है और समाज में जिन गतिविद्यों में वो भाग लेता है उसके आधार पर उस बच्चे का मुल्यंकन किया जाता है कि बालक में किन-किन सामाजिक गुनों का विकास हुआ है किन-किन सामाजिक गुनों का विकास बालक में करना है विद्याले में ऐसी कौन-कौन सी गतिविदियों का आयोजन करना है ताकि बालक अच्छा अधिगम कर सके उसमें सामाजिक गुनों का विकास हो सके तो मुल्यांतन के अंदर बालक के क्रियात्मक पक्ष पर जोड दिया जाता है और क्रियात्मक पक्ष का निर्माण बालक का समाज के अंदर रहकर ही किया जा सकता है तो मुल्यांतन के सामाजिक प्रक्रिया है इसका मतलब है कि मुल्यांतन के वल विद्याले आधारिक गतिविदियों का यह नहीं किया जाता है बालक के सामाजिक गतिविदियों का कितना विकास हुआ सामाजिक गतिविदियों में कितना भाग लेता है कौन कौन सी सामाजिक ग इसके अलावा मुल्यानकन के माध्यम से छात्रक और सिक्षक श्वयम अपना मुल्यानकन कर पातें हैं उसके आधार पर अपनी व्यवार में इतना पलिवर्टन करना है, किन-किन चीज़ों को सीखना है, जो सैक्षिक उब्देश्य उसने निधारिव किये थे, उनको प्राफ्ट किया या नहीं किया, ये सब जो है स्वे मुल्यांकन जो होता है वो मुल्यांकन के आधार पर किया जाता है इसके अलावा विशेश कत्ते के इस पश्टी करण में सहायता भी जो है आपका मुल्यांकन करता है तो मुल्यांकन एक अनवरत जलने वानी प्रक्रिया है मुल्यांकन एक जापक प्रक्रिया है बार के मुरित प्रक्रिया है सामाजिक प्रक्रिया है सिक्षन प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाता है, स्वे मुल्यांगन करता है और विशेश कत्ते के इस पश्टी करण में सहायता करता है इसके अलावा परिमानात्मक एवं गुनात्मक दोनों तरीकों का उपियो या दोनों तरह से प्रस्तुत किया जाता है इसको मुल्यांगन को हम दोनों तरह से प्रस्तुत कर सकते हैं, परिमानात्मक और गुनात्मक दोनों तरह से इसको कर सकते हैं इसके अलावा सिक्षन विदियों का सिक्षन उद्धिश्टों को कहां तक प्राप्त किया जा सका ये हम मुल्यांगन के माध्यम से जाँच कर पाते हैं, बच्चे का बुद्धी इसतर कितना है, इसकी जाँच कर पाते हैं तो ये सारी चीजे हम मुल्यांगन के अंदर करते हैं तो बच्चो मुल्यांतन में मुल्यों का मिधारन किया जाता है मुल्यांतन में ज्यानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक पक्षों का जोर दिया जाता है मुल्यांतन एक जीवन प्रेंट चलने वाली प्रक्रिया है मुल्यांगन में बालक के सर्वांगरी निकास पर जोर दिया जाता है मुल्यांगन के आदार पर अधिगम परिस्ततियों को देखा जाता है अधिगम की कटिनाईयों का पता लगाया जाता है मुल्यांगन एक योगात्म प्रक्रिया है मुल्यांकन किसी भी अधिगम परिस्तती के बाद उसका मुल्यांकन किया जाता है तो ये सारी चीजे मुल्यांकन के अंदर आती है इन परिभाशाओं को जो मैंने आपको बोर पर निखवाई है इनको आप पॉपी में नोट डाउन करेंगे उद्देश लिखेंगे और विशिश्ताई लिखेंगे क्योंकि मुल्यांकन का टॉपिक आपके पेपर नाइन में बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है और कई बार उससे लिएटेट क्रेस्टन आए है तो मुल्यांकन का प्रेस्टन जो आपके आएगा अगर आपको उसको करना है तो आप मेरे इस वीडियो को ध्यान से देखे सुने, समझे और जो मैंने बोर पर लिखवाया है उसको लिखे ताकि मैं आगे के वीडियो भी आपके लिए बनाती रहूं और इसके लिए आपको नव भाड़ती स्टड़ी सर्कल चैनल को सब्सक्राइब करना होगा लाइक्स करना होगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर और कमेंट देने होंगे ताकि मैं इसी तरह आपके लिए वीडियो बनाती रहूं धन्यवाद